नम्सकार दोस्तो आज हम बात करेंगे FDI जो कि आज का हमारा टोपी है दोस्तो FDI शब्ध हम अक्सर सुनते ही हैं दोस्तो FDI की जो full form है वो है foreign direct investment investment यानि कि यह इस ऐसी investment है जो विदेशियों के द्वारा की जाती है और company का जो control है वो विदेश्यों के हाथों में होगा simple से अगर भाशा में हम बात करें तो किसी एक देश की company का दूसरे देश की company में किया गया investment FDI कहलाता है simple सा उधारन है कि अगर foreign company इंडिया या इंडियन company में investment करें investment कैसे करेंगी shared venture को purchase कर लेगी या company इंडिया में आके establish कर लेगी तो वो होता है FDI दोसो FDI दो तरह से हो सकता है नमबर दो portfolio investment and greenfield investment portfolio investment यानि जो forging company वो इंडिया company के कुछ share या डिवेंचर को purchase कर लेगी नमबर दो greenfield investment दोस्तों यहाँ पे जो forging company वो इंडिया में आके अपनी company को में company जो है अगर FDI company, Indian company के कुछ share को purchase कर ले तो जो FDI company है वो shareholder बन जाएगी इंडिया कमपनी ही, ठीक अगर वो shareholder बन जाती है तो इंडियान company की जो management है, उसमें उसकी हिस्सेदारी बढ़ जाएगी या हिस्सेदारी बन जाएगी और अगर हिस्सेदारी बनती है या शेयरोल्डर बनती है तो as a shareholder उसे कंपनी की इंडियन कंपनी की meeting में वोटिंग में पार्डिसपेट कर पाएगी वो इसके बात दोस्तों हम बात करेंगे roots की roots यानि कि किस तरह से एक foreign company जो है इंडिया के अंदर enter host दिया दोस्तों इसके भी two root बना रखी है नमबर one जो root है वो है automatic root नमबर two government root automatic root जैसे कि नाम से clear है कि इसमें government की permission की जूरूट नहीं होती लेकिन government root जो है उसमें permission की जूट होगी किसकी Indian government की तो समानता अगर देखा जाए तो ये कहा जाता है कि अगर foreign company Indian company के 10% share purchase करती है तो वो जो है वो company जो foreign company है वो FDI की रूप में माननी जाएगी लेकिन अगर एक foreign company 51% से ज़्यादा के share किसके Indian company के purchase करती है तो जो Indian company के ओपर जो control होगा वो सारा foreign company का होगा यानि कि foreign company जो भी decision लेगी वोई implement होगा इसके अलावा इसलिए कहा जाता है कि जो foreign company अगर 51% से ज़्यादा share खरीती है इंडियन company के तो जो foreign company है वो holding company माननी चाहेगी और जो Indian company है वो subsidiary company होगी ठीक दोस्तों अगर आगे हम बात करते हैं कि इसकी जो advantages क्या है किसकी FDI की और disadvantages क्या है FDI की दोस्तों advantages of FDI में first जो है हमारी advantages inflow of funds दोस्तों FDI से जिस देश में वो मतलब कि जिस देश में वो control या share purchase करती है यह company को खड़ा करती है तो जो inflow of fund है वो बढ़ेगा उस देश का क्यासे क्योंकि वो आएगी और वो foreign currency लेकी आएगी तो यह इसका feature यह advantage लगा सकते हैं इसके लावा high technology दोस्तों अगर कोई foreign company इंडिया में आकर invest करती है तो जाहिर सी बात है कि जो technology है वो भी new होगी advance होगी इसके लावा employment generation दोस्तों इससे अगर foreign company हमारे यहां इंडिया में आगे share वगार प्रचेज करती है company establish करती है तो employment generation generation generate होने के काफी असार हैं इसके अलावा increased tax revenue दोस्तों increased tax revenue जिस भी देश में वो foreign company share purchase करती है या ही अपनी हिस्सेदारी बनाती है यह company को establish करती है तो इससे जो उस देश की government है उसको भी काफी benefit होता है क्योंकि company उस देश में अपने वेपार को प्रेट करने के लिए जो income earn करेगी उसके उपर उसको एक fix percent से government को tax देना होगा इसके लावा high quality of product यह simple सी बात है अगर दोस्तों foreign company जो advance company होती है अगर वो यहां पर आकर हमारे इंडिया में आगया अगर यह purchase शेर करती है यह company establish करती है तो जो यहां पर जो बन रहे हैं product उसमें काफी competition होगा जिसके चलते कंपनिया new technology high standard के product को उतारेंगी तो product की quality में वो जाद से ज्यादा focus करने की कोशिच करेंगी उसके बाद आता है दोस्तों disadvantages of FDA दोस्तों disadvantages में simple C इसके meaning से ही निकलिए यह disadvantages की foreign foreign control दोस्तों अगर वो shareholder बनती है और 51% से ज्यादा जो है वो शेयर को purchase करती है तो simple सी बात है कि control Indian company का नय होके उस foreign company कहीं होगा इसके लावा harmful होएगी कि किसके लिए domestic company के लिए दोस्तों गर इक foreign company Indian company के यहां share को purchase करती है यह अपनी company को establish करती है तो जो हमारी domestic companies है उन्हें ते लिए यह नुकसान दाएक होगी क्योंकि competition जादा होगा तो यह चोग हमारी domestic company है वो पिछड़ दिजेंगी तो देन ठर्ड आता है outside management and control दोस्तों simple से बात वही point को गुमा के यहां पर लिखा गया है कि अगर control बहार पर होगा तो इंडिया का control कम होगा और जो decisions है नहीं नहीं policies है वो सारी foreign company की होगी इसके अलावा repartition of profit दोस्तों अगर FDI FDI जो company है वो इंडियन या इंडिया में आके शेर को purchase करती है या अपनी company को establish करती है तो दोस्तों यहां से पैसा जो कमाती है या जो उसे profit होगा उसका एक एक fix जो amount या हिस्सा है वो अपने office जिस जिस देश वो आई है उस देश में भी लेकी जाएगी तो यह भी थोड़ा इसका disadvantage stages में आ सकता है इसके अलावा दोस्तों जो अब हमारा main topic है that is forging direct investment in retail दोस्तों जो हमारा subject है तो किस तरह से FDI retailing के sector में या retailing के sector में एक उभरता हुआ रास्ता है ठीक है तो इसके purpose क्या है retail sector के अंदर FDI के purpose क्या है तो number 1 purpose है दोस्तों हमारी जो इंडियन जो लोग है उनकी purchasing power को increase करना और दूसरा है जो ब्रांड्स है उनकी popularity या उनकी प्रसिद्धी का प्रसार करना इसके बाद आता है दोस्तों retail sector जो है जैसे कि मैं पिछे बात की थी कि FDI in retail तो retail sector में जो इसे है दो भागों में distribute किया गया है नमबर वन है single brand retail and second one is multi brand retail तोस्तों single brand retail जैसे के नाम से clear है कि एकल brand retail का meaning फोर्जन company को international level पर एकल या single brand के तहत प्रड़क्ट को selling करने की permission दी जाती है इसका simple सा यह meaning है इसने आप examples ले सकते हो Nokia, Adidas, Nike, Sony, ETC और भी बहुत है सर्च कर सकते हैं आप second पर आते हैं दोस्तों multi brand retail है multi brand retail जैसे कि इसके नाम से clear है कि multi brand retail वो retail है जिसमें investment के साथ बहुत सारे प्रड़क्ट प्रड़क्ट जो होते हैं उनको एक इच्छत के निच्चे sell किया जाता है multi brand retail के आप उधार उठा सकते हो Walmart, Tesco, Masses, ETC अगर इससे जाद आप देखना चाते हैं तो आप Google पर जा सकते हूं तो दोस्तों तो दोस्तों आप बात कर लेते हैं कि single brand products retail trading दोस्तों single brand retail इसमें जो equity percent है वो 100% होगा और जो इसका जो entry route होगा वो 49% swim या automatic route होगा इसके लाब 49 से जादा अगर वो आना चाहती है तो government route द्वारा वो entry लेगी government route या नहीं government की permission उसके लिए जरूरी होगा इसके लाब मल्टी ब्रांड डिटेल इसके लाब दोस्तों multi brand retail जैसे इसके नाम से clear है कि जो single brand retail था वहां पर सिर्फ एक ही brand से related एक ही product लेकिन यहां पर दोस्तों एक ही चत के नीचे एक से ज्यादा brand